So hello friends, स्वागत है आपका फिर से एक नई क्लास में। इस क्लास में हम देखते हैं 1 से 30 तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो दोस्तों 1 से 30 तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इस वीडियो में बताऊंगा। इसके बाद में 31 से लगा कर 50 तक जो तत्व बच जाते हैं उनका नेक्स्ट वीडियो में यानी कि पार्ट 2 में आपको वीडियो बना के दे दूंगा, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे 1 से 30 तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना या निकालना। तो दोस्तों यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालने से पहले आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की जो सीरीज़ होती है वो याद होनी चाहिए, ठीक है, जो कि मैंने इस प्रकार से लिखी है लगभग सेवन पी तक, ठीक है। मतलब ये लगभग 118 तत्वों को पूरे भर जाते हैं उतनी सीरीज़ हो जाएगी यहाँ तक कि। अब देखो one S, two S, two P, three S, three P, इसके बाद फोर एस, थ्री डी। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई साहब फोर एस के बाद में थ्री डी को क्यों लिखा है, थ्री पी के बाद में फोर डी को लिखना चाहिए, ठीक है। जब हम तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को रीअरेंज करते हैं तब जाके क्या होता है कि थ्री पी जो होता है, देखो यहाँ पर जैसे कि मैं लिखता हूँ सिक्स पी, अब इसमें क्या है, ये जो आगे संख्या लिखी होती है वो है कोश की संख्या। किसकी संख्या है? कोश की संख्या। और ये लिखा है इसको हम कहते हैं उपकोश। और ये जो उसके ऊपर भरा जाता है, जैसे कि मान लीजिए 2 भर दिया हमने, तो यहाँ पर जो 2 लिखा है वो क्या है, इलेक्ट्रॉन की संख्या। किसकी संख्या है ये? इलेक्ट्रॉन की संख्या। तो इस आधार पर आप देखो तो यहाँ पर थ्री पी के बाद में तीसरा कोश, थ्री पी का मतलब होता है तीसरा कोश। अब तीसरे कोश में इसके बाद में तीसरा कोश लिखा जाएगा, है ना। तो बात रहती है कि कहीं कहीं आपने रीअरेंज करके उसको लिखेंगे तो इस प्रकार से लिखा हुआ दिखाई देगा, यानी कि थ्री पी के बाद थ्री डी लिखा हुआ दिखाई देगा। फोर एस को बीच में से हटा देंगे। अब यहाँ पर फोर एस को बाद में लिखेंगे तो ऐसा भी कर सकते हैं। बल्कि अगर आप इलेक्ट्रॉन भर रहे, इलेक्ट्रॉन भर रहे तो आपको यही सीरीज ध्यान रखनी होगी, क्योंकि यहाँ पर होता क्या है कि एन प्लस एल का नियम लगता है और जिसकी ऊर्जा कम होती है उसमें पहले इलेक्ट्रॉन जाता है, इसके बाद में ज़्यादा ऊर्जा वाले कक्ष के अंदर इलेक्ट्रॉन भरा जाएगा। तो इस हिसाब से यहाँ पर सीरीज़ इस प्रकार से निकल के आती है। बस आपको ये सीरीज़ ध्यान रखनी है। एंड अब हम स्टार्ट करते हैं हाइड्रोजन से लगा करके सारे एक सौ तीस, एक से तीस तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक का विन्यास, ठीक है। देखो दोस्तों अभी हम एक आपको हिंट दे देते हैं कि एस में अधिकतम आप 2 इलेक्ट्रॉन भर सकते हो। एस में आप अधिकतम कितने भर सकते हो? 2 इलेक्ट्रॉन भर सकते हो। इसके बाद में पी में आप अधिकतम 6 इलेक्ट्रॉन भर सकते हो और इसके बाद में डी में आप अधिकतम 10 इलेक्ट्रॉन भर सकते हो और एफ में अधिकतम 14 इलेक्ट्रॉन भर सकते हो। यानी कि कहने का हमारा म-, म-, मतलब ये है कि भैया एस में 2 इलेक्ट्रॉन आएंगे, इससे अगर ज़्यादा हो जाते हैं तो आगे वाली सीरीज़ देखेंगे हम, बट इसमें 3 इलेक्ट्रॉन नहीं आएंगे। पी में 6 इलेक्ट्रॉन आते हैं लेकिन इसमें 7-8 इलेक्ट्रॉन नहीं भर सकते आप। डी में आप 10 इलेक्ट्रॉन आते हैं, उससे ज़्यादा नहीं भर सकते आप, ठीक है। एफ में 14 इलेक्ट्रॉन आएंगे, उससे ज़्यादा नहीं भर सकते। तो हम भरना स्टार्ट करते हैं। देखिए ध्यान से, इसको आपको ध्यान रखना होगा। हाइड्रोजन से सबसे पहले आप परमाणु क्रमांक हाइड्रोजन से लेकर यहाँ से स्टार्ट कराओ भाई, हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक होता है, इसका कैसे लिखेंगे? तो हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक, तो इलेक्ट्रॉन भी इतना भरा जाएगा one S, one S, S में कितने भर सकते हो? दो इलेक्ट्रॉन। अगर यहाँ पर दो भर देता हूँ मैं तो गड़बड़ हो जाएगी। कैसे? क्योंकि हाइड्रोजन का परमाणु संख्या तो एक ही है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? एक। तो आप कम भर सकते हो तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा नहीं भर सकते, ठीक है। अब आगे देखता हूँ, आगे हो जाएगा हीलियम टू। अब इसमें देखो one S, one S, S में दो इलेक्ट्रॉन, तो दो भर दिए। अब आपको गिनना भी है कितने इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं। जैसे कि इसका परमाणु संख्या दो होती है तो इलेक्ट्रॉन दो भर दिए, कंप्लीट हो गया, आगे नहीं देखना है। आगे देखो हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, लिथियम का परमाणु संख्या तीन है, ठीक है। इसके बाद जाता है बेरिलियम, इसके बाद जाता है बोरॉन, इसके बाद जाता है कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नियॉन, ये दस तक हो जाएंगे, ठीक है। इसका परमाणु क्रमांक होता है चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ठीक है। इस प्रकार से हमने इलेक्ट्रॉनिक, इस प्रकार के परमाणु संख्या लिख दी है। अब देखो लिथियम का परमाणु संख्या कितनी है? तीन। सबसे पहले लिखो सीरीज वन एस, तो वन एस लिख दिया। इसमें कितने इलेक्ट्रॉन, एस में कितने इलेक्ट्रॉन भर सकते हो? दो इलेक्ट्रॉन भर सकते हो, तो एस में आप दो इलेक्ट्रॉन भर दोगे। अब कितना बचा, क्योंकि यहाँ पर तो तीन है, तो तीन है तो दो इलेक्ट्रॉन आपने भर दिए, ये दो इलेक्ट्रॉन आपने भर दिए। देखो ये आगे संख्या लिखी हो, कोश की संख्या, उससे कोई मतलब नहीं हमारा। तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन भर दिए, अब बाकी बचा एक। आगे सीरीज देखो, उसमें टू एस नहीं आ रहा है तो आगे वाली सीरीज देखना है, तो आगे हो जाता है टू एस। टू एस में कितने भर सकते हो? टू एस में आप दो भर सकते हो, यानी कि एस में आप दो भर सकते हो, लेकिन यहाँ पर हमारे पास में एक ही इलेक्ट्रॉन बचा है, तो यहाँ पर हो जाएगा टू एस वन। इसका नाम जाता है बेरिलियम, वन एस तो आराम से आ जाएगा, चार तक करने हैं हमको। इसका नाम टू एस, टू एस। अब टू एस में कितना आएगा, तो दो तो हमने भर दिए, ठीक है, दो तो हमने भर दिए, बाकी कितने बचे, चार में से दो बचे, तो दो किस में आ जाएंगे, टू एस में आ जाएंगे, ठीक है, ऐसे। तो यहाँ पर आ जाएंगे दो। इसके अंदर बोरॉन का देखो वन एस टू, इसका तो वही रहेगा टू एस। अब टू एस टू कर देंगे क्योंकि यहाँ पर तो चार तक हो जाएंगे। अब आगे वाली सीरीज देखो two P, two P, two P, P में कितने भर सकते हो, तो पी में आप अधिकतम छः भर सकते हो, लेकिन देखना है कि यहाँ पर कितने हैं परमाणु संख्या, पाँच है, तो यहाँ पर तो दो और दो चार इलेक्ट्रॉन हो गए, एक बचा तो एक इसमें आ जाएगा, ठीक है। आगे देखो one S two, two S two और टू पी कितना आ जाएगा, बता सकते हैं आप आराम से। अगर इसमें एक आया तो इसमें कितना आएगा, दो, ठीक है, इसमें कितना आएगा, दो। आगे देखो One s two, two s two, two p three. आगे देखो one s two, two s two, two p four. आगे देखो one s two, two s two, two p five. आगे देखो भैया one s two, two s two, two p six. हो गए दस तक। देखो दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, दस हो गए और नियॉन तक हो गया। आगे देखते हैं, आगे हो जाता है सोडियम से, सोडियम ग्यारह, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, है ना। इसके बाद जाता है यहाँ पर sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium. Okay, हो गए दस। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, दस हो गए। देखो इधर बारह, इसका परमाणु संख्या, इसका तेरह, इसका चौदह, इसका पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। डन। अब इसका भरो, यहाँ तक तो क्लियर है ना, यहाँ तक तो क्लियर है। One s two, two s two, two p six. तो फिर आगे कौन सा सीरीज है, टू पी सिक्स हो गया। इसका बाद three S, three S से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ तो, तो आप इसकी जगह यहाँ पर नियॉन भी लिख सकते हैं, बट यहाँ पर मैं नहीं लिखूंगा क्योंकि आपको समझ में नहीं आएगा। फिर स्टार्टिंग से वापस स्टार्ट करते हैं। अब देखो अगर मैं इसको नहीं गिनता हूँ और सीधा आपको पूछ, पूछ लिया जाए कि सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बताइए, तो कैसे बताओगे। देखो वन एस लिखा, उसमें दो इलेक्ट्रॉन भरे, ठीक है, वन एस लिखा, उसमें दो इलेक्ट्रॉन भरे। फिर टू एस लिखा, उसमें कितने भरने, दो ही भरने। फिर आगे देखो टू पी, टू पी में कितने भरने, छः भरने। अब कितने हुए गिनो, दो दो चार छः दस हो गए। अब आगे थ्री एस, थ्री एस में कितना आएगा बताओ कमेंट करके। तो देखो सोडियम तो हो जाएगा हमारे पास में कितना, ग्यारह, दस तक हो गए तो बचा एक। हालांकि हम एस में दो भर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एक है तो एक भरा जाएगा। आगे देखो one s two, two s two, two p six, तो इसमें कितना है आ जाएगा अब थ्री एस टू, हो गई बारह। ओके आगे देखते हो one s two, two s two, two p six, three s two, ये तो बारह हो गए। अभी तेरह करने हमको, तो आगे थ्री एस के बाद आगे वाली सीरीज देखो थ्री पी, थ्री पी, ठीक है, तो हो जाएगा three p, three p one. क्यों देखो one s two, two s two, two p six, दस हो गए, दो बारह और एक तेरह हो गए। आगे अब दोस्तों एक काम करता हूँ मैं, आपको मैंने बता दिया अभी, यहाँ तक तो हमारे पास में क्या हो रहा है, यहाँ तक तो हमारे पास में दस हो रहा है, और दस की जगह कौन आ रहा है, नियोन आ रहा है। और नियोन होता है एक टाइप की अक्रिय गैस है, ठीक है। नियोन होते हैं उत्कृष्ट गैस है, अठारहवें वर्ग में आती है। तो इस, इस इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की जगह मैं नियोन को लिख सकता हूँ, ठीक है। आपने बहुत बार देखा भी होगा इस प्रकार से लिखा हुआ, जैसे कि नियोन लिख दिया हमने, मतलब यहाँ तक तो कंप्लीट हो गए। आगे देखो थ्री एस टू, अब थ्री पी कितना आ जाएगा, टू हो गए, दस दो दो चार, चौदह हो गए। आराम से लिख बता सकते हो। इधर देखो नियॉन पंद्रह करने हैं तो थ्री एस टू और थ्री पी थ्री आ जाएगा। फिर आगे देखो नियॉन थ्री एस टू और थ्री पी फोर आ जाएगा। नियॉन थ्री एस टू और थ्री पी फाइव आ जाएगा। आगे देखो neon three S two three P six आ जाएगा। अब गिनो कितना हो रहा है, दस तो नियॉन का परमाणु संख्या है, दस तक तो हो गई, एंड, uh, दो कितने हुए, बारह और छः अट्ठारह हुए, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास में हो जाएंगे कितने, अट्ठारह। तो अट्ठारह पर कौन हो जाएगा, आर्गन। अब बात कर लेते हैं आगे, neon three S two three P seven नहीं कर सकते, सेवन किया गलत हो जाएगा, क्योंकि हम पी में कितना भर सकते हैं, अधिकतम छः इलेक्ट्रॉन भर सकते हो। तो अगर इसमें सेवन नहीं करेंगे, कर सकते हैं तो सिक्स ही रहेंगे। थ्री पी के बाद में कौन आएगा, तो थ्री पी के बाद में आ जाएगा फोर एस। कौन आएगा, फोर एस। तो इधर आ जाएगा आगे फोर एस वन। फिर इधर देखो आगे neon three S two three S, three P six और फोर एस टू हो गए बीस तक। ओके, बीस तक हुए हैं। अभी आगे देखते हैं, इक्कीस से हम करते हैं आगे। हाँ, आगे यहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। स्कैंडियम, इसका परमाणु संख्या होती है इक्कीस। Titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, ठीक है। इसका हो जाता है बाईस, इसका हो जाता है तेईस, इसका हो जाता है चौबीस, इसका हो जाता है पच्चीस, इसका हो जाता है छब्बीस, इसका हो जाता है सत्ताईस, इसका हो जाता है अट्ठाईस, इसका हो जाता है उनतीस, इसका हो जाता है तीस, ठीक है। ओके, इसको देखो आगे, दोस्तों यहाँ तक आप मान के चलो अट्ठारह तक। देखो आर्गन नियॉन दस तक हुए, three S two three P six, यहाँ तक आपको मान के चलना है आर्गन। आर्गन है एक उत्कृष्ट गैस या फिर अक्रिय गैस, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहाँ तक तो कंप्लीट हो जाएगा। तो इसकी जगह पर हम इसकी जगह पर जब 21 लिखेंगे तो इसकी जगह पर क्या होगा, एक बार मैं लिख के बताता हूँ आपको, समझ में नहीं आया तो देखो पूरा लिख के बताता हूँ, ठीक है। One S two, two S two, two P six, दस हो गए। आगे देखो, आगे हो जाता है थ्री एस, तो three S two, three P, three P कितना हो जाएगा सिक्स, अभी कितने हुए अट्ठारह हुए। आगे देखो फोर एस, तो फोर एस टू हो जाएगा, एंड इसके बाद आ जाता है थ्री डी। अब थ्री डी में कितना जाएगा एक बार गिनो, नहीं समझ आ रहा तो दो दो छः, ये छोटे छोटे लिखे समझ नहीं आ रहा है, बट यहाँ पर आप समझ समझ जाओगे यहाँ तक तो, ठीक है। तो दो दो चार छः दस, दो बारह छः अट्ठारह, अठारह दो कितना हो जाएंगे बीस, और यहाँ पर कितना बचा एक, तो मतलब थ्री डी में कितना जाएगा, थ्री डी में कितना जाएगा एक जाएगा। तो आप है ना इसको आराम से इधर तक, यहाँ पर अट्ठारह हो गए इधर तक, ठीक है, इधर तक अट्ठारह हो रहे, तो अट्ठारह की जगह आप लिख सकते हो अक्रिय गैस आर्गन को, किसको लिख सकते हो आर्गन को। तो मैं यहाँ पर जगह थोड़ी सी कम पड़ रही है तो आर्गन लिख सकता हूँ, बाकी तो आप समझ जाओ कि आपको अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सीखना है ना तो आराम से आपको कुछ नहीं करना है, बस इस सीरीज़ को याद कर लेना है, है ना। जैसे कि one S, two S, two P, three S, three P, four S, three D, four P, five S, four D, five P, six S, four F, six D, six P, seven S, five F, six D, seven P, इस प्रकार से पूरी याद हो जाएगी, कुछ नहीं करना इसमें। अब देखो कहाँ गया स्कैंडियम, ठीक है, स्कैंडियम तो आर्गन तक तो लिखो, तो आर्गन अट्ठारह, ठीक है, कहाँ तक अट्ठारह हो रहे, तो अट्ठारह यहाँ पर थ्री पी तक हो रहे, फोर एस आ जाएगा, तो फोर एस टू कितने हुए बीस हो गए। अब बाकी बात रही थ्री डी की, तो थ्री डी में कितना आ जाएगा, थ्री डी में आ जाएगा वन, इक्कीस हो गए। अब तो आराम से लिख सकते हैं आप, कुछ नहीं करना है, सब में एक बार आर्गन आर्गन लिख दो, अट्ठारह अट्ठारह तक तो ठीक बात है। हाँ अब लिखो, स्टार्ट करो, four S two three D two, है ना, टू करेंगे तो बाईस हो जाएंगे, four S two three D three, chromium का नहीं लिखना है, four S two three D, इधर कितना हो जाएगा पच्चीस है ना, तो पाँच आ जाएगा, चार तो नहीं लिखा है मैंने अभी, इसको रहने देते, इसमें एक खासियत बात है, four S two three D six, four S two three D seven, आगे देखो four S two three D eight, okay, four S two, three D, इसको रहने देते हैं कॉपर को, इसमें भी एक अपवाद है। लास्ट हो जाएगा फोर एस टू बीस, थ्री डी टेन, तीस हो गए, ओके तीस हो गए ना। हाँ, अभी यहाँ पर आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, साला ये क्रोमियम क्यों छोड़ दिया, कॉपर क्यों छोड़ दिया? तो देखो इसमें एक अपवाद की चीज़ है। हालांकि यहाँ पर देखो four S two, four S two का फोर एस टू ही होगा और थ्री डी फोर का थ्री डी फोर ही होगा, ठीक है। बट यहाँ पर दिक्कत ये आती है कि जो डी होता है उसमें हम अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं, दस। तो इसको बोलते हैं पूर्ण भरित कक्षक। और जब पूरा भर जाता है, जैसे कि अगर आपको खाना खाना है, ठीक है, तो आपने खा लिया दबा के, तो अब तो पेट फुल हो गया, अब नहीं खाना खाना है, अब तो आप पूरा संतुष्ट हो गए। तो यहाँ पर डी में अगर दस इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे तो वो पूरी रूप से भर जाएगा, अस्थाई हो जाएगा, ठीक है। लेकिन डी में अगर पाँच इलेक्ट्रॉन है, जैसे कि आपको खाना खाना था, आधा खाना मिल गया तो भी संतुष्ट हो जाएंगे, अच्छी तरह से भूख लगी थी पर आधा खाना मिल गया तो भी संतुष्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर क्या होता है कि जैसे कि डी होता है वो फाइव होगा, इसका मतलब क्या होगा, वो अस्थाई होगा, इसको बोलते हैं अर्धपूर्ण अस्थाई। और डी टेन है उसको बोलते हैं पूर्ण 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 भरित अस्थाई कहते हैं इसको, ठीक है, पूर्ण पूरित कहते हैं, पूर्ण भरित कहते हैं। अब यहाँ पर दिक्कत ये आती है कि यहाँ पर थ्री डी फोर है, अब इसको आधा भरने के लिए कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो इसको चाहिए एक इलेक्ट्रॉन, जिससे पाँच हो जाए। अब दिक्कत ये होगी कि पाँच हो गए तो डायरेक्ट तो पाँच होगा ही नहीं, तो ये क्या करेगा, अपने वाले जो पास वाला होता है उससे इलेक्ट्रॉन वो ले लेता है, यानी कि यहाँ पर फोर एस वन हो जाएगा और थ्री डी फाइव हो जाता है। ये अ-, अपवाद है, ध्यान रखना। इधर देखो फोर एस टू और थ्री डी नाइन होगा इधर, बट दिक्कत क्या है, मैंने अभी जस्ट बताया आपको कि डी में दस इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, मतलब पूरा संतुष्ट होने के लिए उसको दस चाहिए भैया। यहाँ पर कितने हैं, नौ है। अब दिक्कत है एक इलेक्ट्रॉन की, तो यहाँ पर दस हो जाए तो ये तो अस्थाई हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाता है ये एक, ठीक है, कितना हो जाएगा एक। तो इस प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, जो कि एक तो आपको ये ध्यान रखना है क्रोमियम वाला, और दूसरा आपको ध्यान रखना है ये कॉपर वाला। तो ये दोनों होते अपवाद है। इसके अलावा आप जिसमें देखोगे तो आराम से भर सकते हो। तो मैंने आपको एक से तीस तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे भरते हो वो सिखा दिया है। अब मैं नेक्स्ट पार्ट में बताऊंगा कि अगर आप इकतीस से पचास तक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना चाहते हैं तो कैसे लिखते हैं, ठीक है। तो बाकी ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।